एडिटर Nikunj Dalmia हमारे साथ जुड़ चुके हैं। निकुंज सर गुड मॉर्निंग। कल का तेज सेल ऑफ ब्लैक मंडे और आज का मंगलवार कुछ हद तक ठीक दिख रहा है क्योंकि एसजीएक्स निफ्टी डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर है। क्वेश्चन यही है कि कल की गिरावट जितनी सीवियर थी, आज इस तरह की एसजीएक्स निफ्टी की जो बढ़त है उस पर ट्रस्ट करें या फिर अभी नहीं करें?
नहीं भी देखिए 2021 में हमने क्या देखा था, आप ट्रेडर हो, आपने पैसा बनाया लॉन्ग ट्रेड करके, आप सिर्फ इन्वेस्टर हैं, आपने इक्विटी में एसेट एलोकेशन बढ़ाया, आपका पैसा बना। आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, आपने शेयर में इन्वेस्ट करा और आपने पैसा बनाया। तो जो ट्रेड थी वो लॉन्ग ओनली ट्रेड थी, and the trade applied for trader, medium term investor, positional trader, SIP investor, macro investor and even a small cap investor. तो long only was the only trade. Share बाजार में एक, एक तरीका था 2021 में पैसा बनाने का, भले आप ट्रेडर हो, भले आप इन्वेस्टर हो, भले आप एक, अ, इंट्राडे ट्रेडर हो, भले आप एक पोजिशनल ट्रेडर हो, लॉन्ग ओनली। वह ट्रेड चेंज हो रही है। अब सिलेक्टिवली आपको देखना पड़ेगा कि आप किस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं। अगर आप सिर्फ इन्वेस्टर हैं, नो प्रॉब्लम, आपकी ज़िंदगी में कुछ नहीं बदलता है। आपको खुश होना चाहिए कि आपको इस समय अगर आप बैंक में अगर आप सिर्फ टॉप अप करते हैं या फिर अगर आपके, अ, यूनिट्स अगर दो पिछले सात आठ दिन में आपको अगर आपके अकाउंट में हिट कर रहे हैं तो आपको ज़्यादा यूनिट्स मिलेंगे। अगर आप ट्रेडर हैं तो आपको ये पूछना पड़ेगा जी आप जो एक लॉन्ग ओनली ट्रेड करते थे वह शायद अब एप्लीकेबल नहीं है, बिकॉज ये मार्केट वॉलेटाइल हो चुका है। इस समय दोनों ट्रेडिंग ऑप्शंस मिल रहे हैं, लॉन्ग और शॉर्ट, तो लॉन्ग ओनली ट्रेड चेंज हो चुकी है। अगर आप एक मीडियम टर्म इन्वेस्टर हैं तो मीडियम टर्म इन्वेस्टर को भी अब वही मैंने होमवर्क की जो बात करी थी, आ, इस समय होमवर्क करिए और देखिए आपके पोर्टफोलियो के अंदर क्या अच्छा है और क्या बुरा है, आ, और उसके बाद एक नज़रिया बनाना पड़ेगा। तो मैं क्या एक मैसेज, अ, शायद, अ, कम्युनिकेट करना चाह रहा हूँ, मैं ये कम्युनिकेट करना चाह रहा हूँ कि the days of only one style of investing and trading in the market is over. Even though market is headed higher, इसके अंदर वॉलेटिलिटी है, वॉलेटिलिटी रहेगी और वॉलेटिलिटी शायद कुछ दिन तक परेशान भी करे। इस समय हम देख रहे हैं कि एक मैक्रो सेल ऑफ ज़रूर हो रहा है जिसमें Fed, Omicron, long India, you know sell India, long China, ये जो ग्लोबल ट्रेड हो रही है, इन चीज़ों की वजह से एक जोर का हम देख रहे हैं एडजस्टमेंट हो रहा है। क्या डिसअपॉइंटमेंट पार्ट है इस मार्केट का? बैंक्स, उन्होंने डिसअपॉइंट करा, लास्ट वीक भी डिसअपॉइंट करा है, कल भी डिसअपॉइंट करा है।
राइट, मॉर्निंग निकुंज। तो बिल्कुल uh, ये बात तो फैक्ट है कि पोर्टफोलियो में अगर आपको अच्छे स्टॉक्स चाहिए तो ऐसी गिरावट पर आपको इस मौके का फायदा उठाना चाहिए। लेकिन अगर हम स्टॉक स्पेसिफिक या सेक्टर स्पेसिफिक एक एनालिसिस करना चाहें, जैसे कि गोदरेज कंज्यूमर की जो कॉन कॉल आई उसे क्या निकल कर आता है एफएमसीजी स्पेस के लिए? क्या आपको लगता है कि आगे हेडविंड्स रह सकती हैं, क्योंकि उनके लिए cost pressure, raw material pressure काफ़ी है? और हमने देखा इनफैक्ट व्हाइट कोट स्पेस ने तो तीन बार अब तक प्राइस हाइक इसी साल कर दिया और they are indicated another hike early in 22 also. So ऐसे में आपको क्या लगता है, जैसे उनकी एक कमेंट्री में निकल कर आया कि लो वॉल्यूम ग्रोथ रहेगी लेकिन हाई प्राइस ग्रोथ रहेगी, तो ये क्या कॉर्पोरेट अर्निंग्स पे डेंट करेगा?
प्रियंका, गोदरेज कंज्यूमर क्या मैसेज एक दे रहा है? गोदरेज कंज्यूमर एक सिंपल मैसेज दे रहा है अपने शेयर होल्डर्स को कि भाई हम प्रॉफिटेबिलिटी पर नज़र रखेंगे, हम केवल मार्केट शेयर गेन के लिए इस समय नहीं रहेंगे। तो हम कैटेगरीज में प्रॉफिट बढ़ाना चाहेंगे, हम उन कैटेगरीज में रहेंगे जहां हमारा नीश फोकस है, हम उन कैटेगरीज में रहेंगे जिनके अंदर हमारे पास प्राइसिंग पावर है और जहां हमारे पास ब्रांड का रीच है। हमने अक्सर देखा है कि एफएमसीजी मैनेजमेंट्स कंपनियों के जब चेंज होते हैं और ये अगर सही रणनीति अपनाते हैं तो काफ़ी इन स्टॉक्स में री रेटिंग होती है। मिसाल के तौर पे ब्रिटानिया, वरुण बेरी साहब आए, ब्रिटानिया ने ज़बरदस्त छलांग लगाई। नेस्ले में हमने देखा सुरेश जी के बाद किस प्रकार का चेंज आया है। उसी प्रकार से अगर आप देखें हाल ही में यूनाइटेड स्पिरिट्स में किस प्रकार का टर्न अराउंड दो क्वार्टर में हो चुका है, वहाँ पर एक मैनेजमेंट चेंज हुआ है। तो एफएमसीजी कंपनीज में एक हिस्ट्री रही है कि जब चेंज ऑफ मैनेजमेंट होता है और जब मैनेजमेंट ठीक चीज़ें करता है तो कंपनीज काफ़ी अपने जो चेंज होती है प्रोडक्ट मिक्स, ऑर्बिट और पोजिशनिंग, इनमें काफ़ी चेंजेस आते हैं। तो गोदरेज कंज्यूमर इस समय ऐसे कगार पर है कि यहाँ पर अगर कुछ स्ट्रक्चरल और बुनियादी चेंजेस अगर करते हैं, प्रॉफिट पे ज़्यादा फोकस करते हैं, मार्केट शेयर गेन की फाइट में नहीं जाते हैं, नया प्रोफेशनल मैनेजमेंट है, तो हो सकता है कि आने आने वाले दिनों में ये एक आउट परफॉर्मिंग स्टॉक हो सकता है उस सेक्टर के अंदर। मगर क्या इस, इस इन नंबर्स, इस, इस एनालिस्ट कॉल को लेकर के क्या हम बोल सकते हैं कि ये हज़ार का भाव हो जाएगा, ग्यारह सौ का भाव हो जाएगा, वो अभी नहीं लगता है।
हम्म। Nikunj, hi, good morning. अगर सेक्टर स्पेसिफिक पर ही बात करें तो कल तो हमने देखा कि काफ़ी सारे सेक्टर्स थे जिसमें कि भारी गिरावट देखी गई। इसमें मेटल थे, फार्मा स्टॉक्स थे, रियल्टी में हम देख रहे हैं पिछले काफ़ी समय से लगातार गिरावट दिख रही है। तो ये जो करेक्शन आ रहा है मार्केट में, क्या कुछ सेक्टर्स हैं जो यहाँ पर अट्रैक्टिव लग रहे हैं इस वक्त?
जैसे मैंने कहा पूजा कि बैंक्स ने डिसअपॉइंट करा, तो देखिए पहले समझते हैं बैंक्स कहाँ जाके रुकते हैं। मगर अगर ग्लोबल करेक्शन आ रहा है तो ग्लोबल करेक्शन के दो, दो प्रमुख कारण हैं। एक तो है कि एक जनरल रिस्क ऑफ एनवायरनमेंट है और हमने देखा है कि इस समय रिस्क ऑन ट्रेड जो है वो प्राय प्राय सभी एसेट क्लासेस में हमें देखने को मिल रही है। तो बैंक्स के अलावा मेटल्स में हमने गिरावट देखी है, हमने देखा है क्रूड में गिरावट आई, हमने देखा है क्रिप्टो करेंसी में गिरावट आई है। तो इस रिस्क ऑन मूवमेंट के अंदर शायद आपको उन कंपनीज को दोबारा रिविजिट करना चाहिए जिनके अंदर एक सिक्लिकल अपटर्न है, मगर उन कंपनीज के अंदर इस समय कमोडिटी को लेकर के थोड़ा मार्जिन ऊपर नीचे हुआ है। तो मिसाल के तौर पर इंडस्ट्रियल्स, मिसाल के तौर पर कैपिटल गुड्स, मिसाल के तौर पर आप उन कंपनी में फोकस करिए जहां आपको लगता है कि भाई केपेक्स चालू हो चुका है, वो केपेक्स से उन कंपनियों को बेनिफिट मिलेगा, ऑर्डर बुक्स ठीक ठाक हैं, मगर first Q one and Q two में इन कंपनीज को हाई कमोडिटी प्राइसेस की वजह से मार पड़ी थी। एक और सेक्टर है जो मैं काफ़ी समय से बता रहा हूँ, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, वो real estate sector. Real estate की डिमांड वापस आ रही है, ब्याज दर अगर बढ़ेंगी भी तो इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ेंगी कि वो आप होम लोन की अफोर्डेबिलिटी आपकी कम हो जाए। तो मुझे लगता है कि उस सेक्टर में नज़र रखनी चाहिए। उन सेक्टर्स के अंदर दो प्रकार की कंपनियां हैं, एक तो है पैन इंडिया कंपनीज और दूसरी regional companies. Pan India companies के अंदर जैसे हो गया आपका गोदरेज, डीएलएफ, ओबरॉय, प्रेस्टीज, ये पैन इंडिया कंपनीज है। कुछ आपकी रीजनल कंपनीज होती हैं जैसे कि मैक्स वेंचर हो गया, सेंचुरी हो गया, जो हमारे ऑफिस के बाहर आ रही हैं। मुझे लगता है कि इस समय रीजनल कंपनीज में फोकस करिए बिकॉज इनके अंदर काफ़ी बड़ा टर्न अराउंड सा आ रहा है और काफ़ी बड़े इंटरेस्टिंग चेंजेस हो रहे हैं। तो उस सेक्टर पर ज़रूर नज़र रखिए क्योंकि रियल एस्टेट की डिमांड ज़्यादा रहेगी तो ज़ाहिर है टाइल्स की कंपनी, पाइप्स की कंपनी, पेंट कंपनीज, इन पे भी इनकी डिमांड भी अच्छी रहेगी बिकॉज अगर रियल एस्टेट बिकेगा, घर बिकेगा तो वो रिलेटेड एंसलरीज का सामान बिकेगा क्योंकि कच्चे तेल के दाम नीचे हो रहे हैं, गैस के प्राइसेस नीचे हो रहे हैं, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट नीचे आ रही हैं। मुझे लगता है कि इस समय होम इम्प्रूवमेंट कंपनीज पे भी नज़र रखनी चाहिए।
हम्म, ओके, तो ये कुछ सेक्टर्स हैं और कंपनी भी हमने आपको बताई जहां पर कि आपको नज़र रखनी है। निकुंज, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे बात करने के लिए और बाजार पर और सेक्टर पर अपनी राय देने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।